Hello students, welcome to VAHU learning. तो आज की क्लास में हम देखेंगे कि जो डीएनए है वो किस मेथड के थ्रू रेप्लिकेट करता है, यानी semi conservative mode of replication. और इसके साथ में एक्सपेरिमेंटल जो इसका प्रूफ है semi conservative mode of DNA replication वो कैसा है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो 1953 में वैटसन एंड क्रिक ने बताया था कि जो डीएनए है वो रेप्लिकेट किस मेथड के थ्रू करता है, वो करता है semi conservative mode of replication. अब ये semi conservative mode of replication क्या है कि डीएनए जो है वो कैसा है, डबल स्ट्रैंडेड है, ठीक है। तो जो ये दोनों स्ट्रैंड होते हैं डीएनए के, इनको हम क्या बोलेंगे, टेम्पलेट, यानी ये टेम्पलेट की तरह एक्ट करते हैं। अब टेम्पलेट क्या होता है, जो सिंथेसाइज करता है न्यू स्ट्रैंड, जिससे एक नया स्ट्रैंड बन जाए, उसे हम बोलते हैं टेम्पलेट। तो ये दोनों ही स्ट्रैंड की ऐसे एक्ट करेंगे एज अ टेम्पलेट। अब यहाँ पर क्या होगा, ये स्ट्रैंड फाइव टू थ्री प्राइम था और ये strand three to five prime, okay. तो यहाँ पर एक स्ट्रैंड इससे बनेगा और एक स्ट्रैंड इससे बनेगा, और फिर उसके बाद जब रेप्लिकेशन कंप्लीट हो जाएगी तो हमें क्या मिलेगा, एक जो है वो पेरेंटल स्ट्रैंड और एक जो है वो न्यू स्ट्रैंड। यहाँ पर न्यू स्ट्रैंड और एक पेरेंटल स्ट्रैंड। तो इस तरह का जो replication मेथड होता है इसको ही हम बोलते हैं semi conservative mode of replication, यानी कि एक जो है वो पेरेंटल स्ट्रैंड से न्यू स्ट्रैंड सिंथेसाइज हो रहा है और हमें क्या मिल रहा है, पेरेंटल स्ट्रैंड और न्यू स्ट्रैंड। तो इस तरह की replication को ही बोलते हैं semi conservative mode of replication. Watson and Crick ने एक स्टेटमेंट भी दिया था। इनका स्टेटमेंट क्या बोलता था, it has not escaped our notice that the specific pairing we have postulated. Specific pairing इन्होंने बताई थी, जैसे ए जो है वो टी के साथ पेयर करेगा, सी जो है वो जी के साथ पेयर करेगा। तो ये स्पेसिफिक पेयरिंग के बारे में उन्होंने बताया। उससे उन्होंने क्या सजेस्ट किया कि जो डीएनए है, जो जेनेटिक मटेरियल है, वो एक कॉपिंग जो है मैकेनिज्म वो भी उन्होंने सजेस्ट कर दिया। जैसे कि अगर हमें एक स्ट्रैंड का सीक्वेंस पता है, जैसे ए टी जी सी है, तो जो नया स्ट्रैंड होगा वो अपने आप ही जो है वो क्या है, एक स्ट्रैंड से कॉपी प्रोड्यूस हो जाएगी डीएनए के एक स्ट्रैंड से दूसरा जो है वो नया स्ट्रैंड सिंथेसाइज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों ही जो स्ट्रैंड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। तो अगर यहाँ पर ए टी जी सी है तो जो नया स्ट्रैंड उसका सीक्वेंस क्या होगा, यहाँ पर टी होगा, ए होगा, सी होगा और जी होगा। तो यही जो है इन्होंने स्टेटमेंट दिया था। अब जो डीएनए है वो सेमी कंजर्वेटिवली रेप्लिकेट करता है, इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया किसने, मेजलसन ने, मैथ्यू मेजलसन ने और फ्रैंकलिन स्टाल ने। इन दोनों साइंटिस्ट ने 1958 के अंदर ये बताया कि ये जो डीएनए replication है ये सेमी कंजर्वेटिवली होती है।
ठीक है, इसमें इन्होंने क्या किया था, एक मीडियम लिया था जिसमें क्या था, मीडियम में अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड था और कैसा था इसमें, नाइट्रोजन का हैवी आइसोटोप था, यानी एन फिफ्टीन था। अब इसके अंदर इन्होंने ई कोलाई को ग्रो करवाया। तो यहाँ पर इन्होंने तब तक ग्रो करवाया जब तक इस ई कोलाई का जो डीएनए था वो पूरी तरह से एन फिफ्टीन लेबल्ड, यानी पूरी तरह से इस एन फिफ्टीन को अब्जॉर्ब नहीं कर लेता, तब तक ई कोलाई को इसमें ग्रो करवाया। उसके बाद इन्होंने क्या किया, जब सेंट्रीफ्यूगेशन के थ्रू इनको ये चेक करना था कि जो डीएनए होता है उसका बैंड जो है वो कैसा आता है, तो इसमें इन्होंने सीजियम क्लोराइड को एज अ सोल्यूशन जो है वो लिया और इसीलिए इस सेंट्रीफ्यूगेशन को हम बोलते हैं caesium chloride density gradient centrifugation. Caesium chloride को एज अ सोल्यूशन इन्होंने इसमें ऐड किया और यहाँ से सैंपल ले लिया, वो ऐड किया। तो जब सेंट्रीफ्यूज हो गया उसके बाद जो बैंड आया डीएनए का, तो उसमें क्या देखा, वो बॉटम में आया। क्यों आया बॉटम में? क्योंकि यहाँ पर जो डीएनए था वो कैसा था, एन फिफ्टीन लेबल्ड था, यानी N fifteen heavy isotope labelled था, इसलिए वो बॉटम में आया। और रेप्लिकेशन से भी यहाँ पर देखा कि जो दोनों स्टैंड्स हैं वो कैसे हैं, एन फिफ्टीन को अब्जॉर्ब कर चुके। ओके, ये चीज़ जो थी ये इन्होंने यहाँ से इनको पहला स्टेप जो था वो ये था। अच्छा, इसके बाद इन्होंने क्या किया, यहाँ से कुछ सैंपल जो है वो इस वाले मीडियम में ट्रांसफ़र किया। अब इस मीडियम में क्या था, अमोनियम क्लोराइड तो था, लेकिन यहाँ पर नाइट्रोजन का एन फिफ्टीन आइसोटोप नहीं था, एन फोर्टीन आइसोटोप था। तो इस मीडियम के अंदर अमोनियम क्लोराइड लेकिन एन फोर्टीन आइसोटोप था, लाइटर आइसोटोप था नाइट्रोजन का, और कुछ सैंपल ऊपर वाला इसमें ट्रांसफ़र कर लिया। फिर से देखा गया सेंट्रीफ्यूगेशन के थ्रू, तो जब सेंट्रीफ्यूज करवाया तो यहाँ पर जो डीएनए का बैंड था वो कैसा आया, हाइब्रिड आया, ना तो ऊपर आया ना फिर नीचे आया, यानी यहाँ पर डीएनए के जो दोनों स्टैंड्स थे वो कैसे आ रहे थे, हाइब्रिड थे, यानी एक स्टैंड जो था उसमें एन फिफ्टीन था और दूसरे स्टैंड के अंदर एन फोर्टीन जो था उससे लेबल्ड था। ठीक है, इसीलिए सेंट्रीफ्यूज में भी, सेंट्रीफ्यूगेशन ट्यूब में जो है वो हाइब्रिड स्टैंड हमें डीएनए का देखने को मिल रहा था। तो फर्स्ट जनरेशन जो थी यहाँ पर हमें कैसा स्टैंड देखने को मिला, हाइब्रिड स्टैंड देखने को। फिर उसके बाद लगातार दूसरी ग्रोथ करवाई, सेकेंड रेप्लिकेशन साइकिल हुई, तो फिर उससे क्या हुआ कि जो है हाई फर्स्ट जनरेशन वाला हाइब्रिड स्टैंड था उसने क्या किया, एक तो जो है वो लाइट स्टैंड बनाया जो एन फोर्टीन लेबल था, यानी उसके दोनों ही डीएनए के स्टैंड एन फोर्टीन लेबल थे, और एक जो है वो जैसा फर्स्ट जनरेशन में आया हाइब्रिड, एक एन फिफ्टीन स्टैंड और एक N fourteen strand, intermediate density वाला डीएनए आया। तो या ये चीज़ जो है ये सेकेंड जनरेशन में आई। थर्ड जनरेशन में क्या देखा गया कि यहाँ पर जो लाइट स्टैंड है उससे दो जो हैं वो डीएनए के लाइट स्टैंड प्रोड्यूस हो रहे हैं, और जो हाइब्रिड स्टैंड है उससे एक जो है वो लाइट स्टैंड प्रोड्यूस हो रहा है और एक जो है वो इंटरमीडिएट और हाइब्रिड स्टैंड प्रोड्यूस, यानी थर्ड जनरेशन में तीन स्टैंड जो थे वो कैसे थे, लाइट थे और एक स्टैंड हाइब्रिड था।
ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और हमें ध्यान रखनी है कि जो ई कोलाई होता है वो हर ट्वेंटी मिनट्स के अंदर डिवाइड करता है। तो फर्स्ट जनरेशन में ट्वेंटी मिनट्स, सेकेंड जनरेशन में टाइम जो है वो कैसा हो गया फोर्टी मिनट्स, थर्ड जनरेशन में जो है वो कितना हो गया sixty minutes, next fourth generation में एटी मिनट्स, ठीक है। तो हर बीस मिनट के अंदर ई कोलाई जो था वो डिवाइड करता जा रहा था। ध्यान रखने वाली चीज़ क्या है कि सेमी कंजर्वेटिव replication हम बोल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है यहाँ पर कि जो हाइब्रिड स्ट्रैंड है उससे एक जो है वो लाइट स्ट्रैंड बन रहा है और एक जो है वो इंटरमीडिएट डेंसिटी का स्ट्रैंड बन रहा है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखनी है। और जब हमने थर्ड फोर्थ जनरेशन आगे तक जब replication करवाते गए तो रिजल्ट्स क्या आया कि जो एक लाइट स्ट्रैंड है उससे जो है वो, जो है वो न्यू स्ट्रैंड ही बनेगा, लेकिन जो हाइब्रिड स्ट्रैंड है उससे न्यू भी बनेगा, लाइट स्ट्रैंड भी बनेगा और एक जो है वो हाइब्रिड बनेगा। ये ध्यान रखना है सेमी कंजर्वेटिव के अंदर। और बैंड कैसे आएंगे, एक लाइट बैंड आएगा और एक हाइब्रिड बैंड आएगा। तो ये है सेमी कंजर्वेटिव replication का एक्सपेरिमेंट, जिससे पता लग गया कि replication जो है वो, अ, सेमी कंजर्वेटिव मोड के ही थ्रू होती है। तो आज की क्लास में इतना ही।